Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपको सिखा रही हूँ पैंच वाला गला। ये मैंने पैंच अलग से ख़रीदा है और लेस मैंने इसके साथ ख़रीद ली है और ये मैं अब आपको सूट के ऊपर लगा के दिखाऊंगी कि किस तरीके से लगाना है। अगर आपको इस तरीके का गला चाहिए तो आपको ये धागे वाली शॉप पे मिल जाएगा, जहाँ पर रील धागा मिलता है। और अगर आपके यहाँ बाज़ार लगते हैं तो बाज़ारों में भी आजकल ये बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है और खूब बिक रहे हैं, तो आप ले सकते हैं वहाँ से। और जितना भी आपका ये मार्जिन फालतू है तो आप पहले इस पर सिलाई लगा लेंगे और सिलाई आपको बहुत ही फिनिशिंग से लगानी है। यहाँ से जो ये इसमें जो एक बॉर्डर बना हुआ है तो आपको बिल्कुल बॉर्डर के ही लेवल में इसमें पहले सिलाई लगा लेनी है। जब आप इसमें पहले सिलाई लगा लेंगे तो आपको ये कुर्ती के ऊपर लगाना जो है बहुत ही इजी हो जाएगा। तो यहाँ से पहले एक सिलाई लगा लेते हैं और सिलाई आपको मैचिंग के धागे की लगानी है बिल्कुल, ताकि आपको जो है ये सिलने के बाद नज़र ना आए। तो मैंने वाइट कलर का जो है इसमें धागा लिया है और वाइट कलर का ही मेरा यह नेट है। तो इस पर मैं पहले एक सिलाई लगा ले रही हूँ और सिलाई आपको बहुत ही फिनिशिंग से लगानी है क्योंकि फ्रंट का मामला है, ये सामने आएगा। यहाँ अच्छे से कोना बना लेंगे और जितनी भी नेट फालतू है सारी अंदर की तरफ मोड़ देंगे। यहाँ पर भी एक कोना बना देंगे अंदर की तरफ इस तरीके से। और सिलाई खींच के नहीं लगानी, नहीं तो इसमें बल आ जाएगा और ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इस तरीके से सिलाई पूरी कर लेंगे, धागा कट करेंगे। तो देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ ये बन के तैयार हुआ है। अब यहाँ से इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, बीच में इसमें एक कट का निशान लगा देंगे। और अब हम गला नाप के देख लेंगे कि हमें गला कितना चाहिए। तो मुझे गला सात इंच चाहिए था और यहाँ पे मुझे ढाई इंच चाहिए था, लेकिन ये तीन इंच है तो मैंने थोड़ा सा कम करके इसमें निशान लगाना है। अब जो भी आपकी कुर्ती का पल्लू है कटा हुआ तो आपको क्या करना है, वह सामने का फ्रंट ले लेना है और बीच में एक कट का निशान लगा देना है और इसे उल्टा करके रखना है। तो ये हमारा जो है कुर्ती उल्टी है हमारी और कुर्ती के ऊपर हमने इसको रख लिया है और एक बीच में सिलाई लगा देंगे ताकि सेंटर अच्छे से बन जाए। अब यहाँ से धागा कट करेंगे और इसको यहाँ से हटा के आप इसका अच्छे से सेंटर भी देख सकते हैं, लेकिन मेरा ये सेंटर बिल्कुल ठीक है क्योंकि मैंने इसमें नखून लगाया था तो मुझे निशान इसमें अच्छे से दिख रहा है। और ये जो नेट के गले हैं तो इनमें तो वैसे ही अच्छे से इसमें जो है निशान दिख जाता है।
अब आपको जो यहाँ पर सिलाई लगानी है तो थोड़ा सा ध्यान दे के सिलाई लगानी है कि जो इसमें किनारी बनी हुई है तो आपको सुई का ये ख्याल रखना है कि इस पर सुई ना चले, इसकी बिल्कुल बगल में सुई चले, बिल्कुल बराबर बराबर, तो आपके गले की फिनिशिंग अच्छी आ जाएगी। अगर एक भी टाँका आपका लेस के ऊपर आ गया तो आपका गला जो है अच्छा नहीं बनेगा। आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ हमने इसमें एक सिलाई लगा दी है। अब इसके यहाँ से हम करेंगे कटिंग। तो कटिंग हमें थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ के करनी है। ये इस तरीके से गोलाई में हम यहाँ से इसको कटिंग करके कपड़े को अलग निकाल देंगे और यहाँ पर छोटे छोटे कट्स लगा देंगे इसमें। इससे क्या होता है, ये अच्छे से पलट जाएगा और इसमें बहुत ही अच्छी सी फिनिशिंग आएगी। छोटे छोटे कट लगाने हैं, धागे को ध्यान रखना है कि धागा ना कट जाए। अब इसको हम सीधी तरफ पलट देंगे। अब जो है सीधी तरफ हमारा आ चुका है और यहाँ आप देख सकते हैं इसको अच्छे से दबा के रखेंगे। आप इसे प्रेस भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें ऐसे ही हाथ से इसको अच्छे से बैठाते हुए एक सिलाई लगा दूंगी। नेट का गला है, अगर प्रेस करें तो बड़े ध्यान से करें ताकि गला ना हमारा जल जाए, क्योंकि ये जो बहुत ही हल्की नेट होती है। किनारे की आपको सिलाई लगानी है वो भी फिनिशिंग के साथ लगानी है। और जब इस पर प्रेस करें तो या तो दूसरा कपड़ा रख ले या फिर इसको उल्टा करके प्रेस करें। कई बार क्या होता है प्रेस गर्म होती है और नेट हमारी जल जाती है। यहाँ से अच्छे से फिनिशिंग से इसको सिलाई को पूरी कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं, देखो कितनी गोलाई में मेरा फिनिशिंग के साथ गला बन के तैयार है। अभी कुछ काम बाकी है, मैं आपको दिखा देती हूँ। आपको ये सेंटर अच्छे से बना लेना है। सेंटर का बहुत ही ख़ास ध्यान रखना है क्योंकि अब हमारा जो है नीचे की साइड का जो मामला है ये यहाँ से, तो बीच का बिल्कुल सेंटर बना लिया और मैंने चौक से निशान भी लगा दिया। तो इस तरीके से इसको रखेंगे और एक जो है बीच में कच्ची सिलाई लगा देंगे। और एक मैं यहाँ आलपिन से थोड़ा सा इसको सेट भी कर दूंगी ताकि इधर उधर ना हिले। नहीं तो जब आप पहरेंगे ना तो आपके जो सामने फ्रंट पे तो चेस्ट के अच्छी नहीं लगेगी। और कई बार आपकी चेस्ट आपने भी देखा होगा टेढ़ी मेढ़ी होती है, वो इसलिए होती है कि आपके गले की जो फिनिशिंग होती है वो अच्छी नहीं होती और आपका गला है थोड़ा बहकता है एक साइड को, तो इस तरीके से आपकी जो चेस्ट है वो सही से फिटिंग में नहीं बैठती। तो कभी भी पेंच वाला गला बनाए तो उसकी जो बीच के सेंटर का बहुत ही ख़ास ध्यान रखें। जो सिलाई मैंने लगाई थी उसी सिलाई पे मैं सिलाई लगाती हूँ, अलग नहीं लगानी, उसी पे लगा लेनी है। आपको अच्छे से दिख रहा होगा कि कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा गला बन के तैयार हुआ है। अब यहाँ पर कोने पे भी आना है। वीडियो आपको आखिर तक देखनी है। बहुत ही अच्छा सा मैं इसमें डिज़ाइन और भी बनाने वाली हूँ, जो कि मैं लेस का इस्तेमाल करूँगी। वो लेस मैं जो अलग से ख़रीद के लेके आई हूँ वो मुझे इसमें लगानी है।
यहाँ से धागा कटिंग करेंगे और कट करके देख लेते हैं। देखो ये मेरे पास कॉटन की लेस है, ये भी मैं इसमें लगा देती हूँ कि मुझे गला थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा, जो साइड है इसकी मुझे जो है प्लेन प्लेन दिखाई दे रही है, तो मैं यहाँ पर इस लेस को इस्तेमाल करूँगी। तो लेस हमें अच्छे से देख लेनी है क्योंकि ये रेशम की लेस होती है, इसमें पता नहीं चलता कि ये है सीधी किधर से और उल्टी किधर से, तो आपको अच्छे से देखना है और यहाँ पर इसको रख के लगा देना है। आप इसे गले का जो पैच है इसके नीचे भी रख के लगा सकते हैं और इसके ऊपर भी लगा सकते हैं, जैसे मैं लगा रही हूँ। ये इस तरीके से लगाना है और आपको कोने का ख़ास ध्यान रखना है कि तो आपको कोना कैसे बनाना है। तो जब आप यहाँ पर आ जाए तो कोने को अच्छे से इस तरीके से बना ले कि लेस को ऐसे मोड़ के और ऐसे रख के देख ले कि आपका कहीं पे जो है झोल तो नहीं आता। तो जब आपका झोल नहीं आएगा तो आपका कोना अच्छा बन जाएगा। तो यहाँ अच्छे से फोल्ड कर दिया मैंने, कोने को बना लिया है और यहाँ से एक सिलाई मैं सीधी लगा दूँगी। इस कोने से इस कोने तक आपको बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। अब एक कोना आपको यहाँ पर बनाना है इस तरीके से। अब इसको घुमा के रखेंगे और ये ध्यान रखना है ना तो हमें कपड़ा खींचना है और ना ही हमें लेस खींचनी है। आपको अच्छे से दिख भी रहा होगा वीडियो में कि देखो कितनी फिनिशिंग के साथ ये बन रहा है। और मैंने इसमें प्रेस का भी इस्तेमाल नहीं किया कि मैंने इसको प्रेस से जमाया है, मैं ऐसी फिनिशिंग से इसे लगा रही हूँ। तो आप इसको यहाँ से बिल्कुल सीधा करके और एक यहाँ से कपड़े को धागे को कट करेंगे और यहाँ से लेस को भी कट कर देंगे। अब ये जो हमने इसमें लगाई थी आलपिन, इसको हटा देंगे और एक सिलाई हम और लगा देंगे क्योंकि ये डबल सिलाई से अच्छे से दब जाएगी। एक सिलाई मैं थोड़ा हटा के लगा रही हूँ। अब जो है मैंने यहाँ पर लेस ली है और इस लेस के इस साइड पे मैं एक लेस लगा रही हूँ जो कॉटन वाली है। तो एक तो जो मेरी जो लेस है वो मेरे गले के साथ आई थी नेट वाली, और ये मैंने अलग से ली है इस पर लगाने के लिए। तो ये एक साइड ही मैं इसको लगा रही हूँ इस तरीके से। अब जो तरीका मेरा ये है इसी तरीके से आप गले पे भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने उसको गले को पहले ही मोड़ लिया था क्योंकि मुझे उस पर लेस नहीं लगानी थी। जब मैंने देखा कि वो मुझे कुछ खास अच्छा नहीं लगा और मुझे साइड उसकी खुली खुली सी दिख रही थी, मतलब अच्छी नहीं लगी थी, तो मैंने उस पर फिर ऊपर से लेस लगा दी। नहीं तो आप जिस तरीके से मैं इस पर लेस लगा रही हूँ आप उस गले पे भी इसी तरीके से लगा सकते हैं। पहले चारों तरफ लेस लगा लें और फिर उस गले को उसके ऊपर रख के अच्छे से सेट कर दें।
अब मैं एक ही तरफ लगा रही हूँ, दूसरी तरफ मैं इसमें लेस नहीं लगाऊंगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अब जो है मैंने ये लगा दी है। अब इसको मैं दूसरी साइड भी इसी तरीके से लगा दूंगी क्योंकि मुझे दामन पे लगानी है। अगर दामन पे नहीं लगानी थी तो मैं इसमें एक ही साइड लगाती, तो मुझे ये दामन पे लगानी है। तो ये मैं बॉर्डर बना रही हूँ नीचे के लिए। तो आप देख सकते हैं कितने फिनिशिंग के साथ और कितना प्यारा सा बॉर्डर बन के तैयार हो रहा है। अगर हम इसे खाली नेट लगा देते तो वो इतनी अच्छी नहीं लगती, लेकिन थोड़ा सा दिमाग का इस्तेमाल किया तो हमने इसमें दूसरी नेट जो है जॉइंट कर दी और ये बहुत ही खूबसूरत सा बॉर्डर बन के तैयार हो गया। ये इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा बॉर्डर मेरा बन के तैयार हुआ है। हम प्लेन कपड़ा ला के घर पे इस तरीके से अगर हम लगा लेते हैं, बॉर्डर भी लगा लेते हैं और गला भी, तो हमारा बहुत ही सुंदर सा ड्रेस बन के तैयार होता है। तो दामन मैंने पहले से मोड़ रखा है और इसके ऊपर मैं इसे रखूँगी और रख के जो है दोनों साइड एक एक सिलाई लगा दूँगी। दामन आपको पहले पक्का मोड़ लेना है, उसके बाद ही आपको लेस लगानी है ताकि आपके जो है नीचे से धागे वगैरह ना निकलें। बहुत से लोग ऐसे हैं कि वो जो है नीचे से दामन को अच्छे से पक्का नहीं करते और ऐसे ही लेस लगा देते हैं। जब उसको हम मशीन में धोते हैं तो वो क्या होता है कि वो ज़्यादा धागे निकलते हैं। अगर हाथ से भी आप उसको धोते हैं तब भी उसके धागे निकलते हैं। आपने भी देखा होगा कई बार अगर कोई कुर्ती पहनता है तो उसके नीचे की साइड जो है पल्लू पे धागे से लटके रहते हैं, वो अच्छे नहीं लगते। तो आपको पहले ही पक्का करके सिलाई लगा लेनी है, जैसे मैंने इसमें अच्छे से सिलाई लगा ली थी। तो एक सिलाई मेरी पूरी हो गई है। इसी तरीके से मुझे दोनों सिलाई लगा लेनी है दोनों साइड। अब लेस मैंने इसमें पहले ही अटैच कर दी थी तो मुझे एक ही सिलाई से जो है मेरा इसमें काम हो गया है। एक ही सिलाई से मैंने इसको सेट कर दिया है। अगर मैं लेस पहले ना लगाती और फिर अलग से लगाती तो मुझे दो सिलाई लगानी पड़ती। अब इसमें मेरा एक ही सिलाई में काम हो गया।
और काम करने का अलग अलग तरीका होता है, आप देखते हैं, देखो मैंने किस तरीके से लगाया है। और बहुत से लोग क्या करते हैं, रख के सिलाई ऐसे ही चला देते हैं तो दामन क्या होता है सुकड़ जाता है, कई बार झोल आ जाता है। लेकिन हमने इस पर कोई भी प्रेस का काम नहीं किया है, लेकिन फिर भी हमारा दामन बहुत ही फिनिशिंग के साथ बन के तैयार हुआ है। अब यहाँ पर जो है मैंने आस्तीन भी पक्का करके मोड़ रखी है और यहाँ पर जो है मैं इसमें लेस लगाऊंगी। तो आप देख सकते हैं लेस जो मैं आपको बता रही थी कि मैं एक साइड लगाऊंगी वो मैं इस पर इस्तेमाल करूंगी। इसमें मैंने एक ही तरफ जो है वो लेस लगाई है रेशम वाली। यहाँ से मैं इसको हल्का सा मोड़ूंगी और मोड़ के मैं इस पर लगा दूंगी, दोनों तरफ नहीं लगाऊंगी जैसे मैंने बॉर्डर पे लगाया है। तो मैंने जो दामन का बॉर्डर है उस पर मैंने दो, दोनों तरफ ये लेस लगाई थी। जो कटवर वाली मेरी लेस है दोनों तरफ है और इस पर मैंने एक तरफ लगाई है। तो इसका अच्छे से सेट करेंगे और बहुत ही फिनिशिंग के साथ किनारे की सिलाई लगा देंगे। ये भी मेरी दो सिलाई में तैयार हो जाएगी। अब एक सिलाई इस साइड से लगा देंगे। कपड़े के साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं करनी है, बड़े प्यार से आपको इसमें सिलाई लगानी है। ये इस तरीके से मैंने लगा दी है, ये भी बड़ी फिनिशिंग के साथ तैयार हुआ है। अब यहाँ से जो है अपनी आस्तीन रखेंगे और जितनी भी आपको आगे से मोहरी रखनी है आप उतना ही इसमें निशान लगा के और एक सिलाई लगा देंगे। दोनों आस्तीन मैंने तैयार कर लिया, आप देख सकते हैं देखो। और इसको मैं यहाँ से फोल्ड करूँगी और ये जो मेरा निशान है इसमें लगा हुआ, जो चौक का निशान आपको दिखाई दे रहा होगा, उसी के हिसाब से मैं इसमें सिलाई लगा दूँगी। यहाँ से रखूँगी और इसको पक्का करूँगी और इसमें सीधी सिलाई लगा दूँगी। अब यहाँ से हल्का सा ऐसा मोड़ूंगी और यहाँ पे एक सिलाई लगा दूँगी। कई बार क्या होता है कि जब हम जो है कुर्ती पहनते हैं तो आस्तीन के जो अंदर का जो हमारा मार्जिन होता है वो बाहर दिखाई देता है। जब हम ये सिलाई लगा लेते हैं तो हमें बाहर नहीं दिखाई देता और हमारी जो है बाजू बड़ी सुंदर दिखती है। आप देख सकते हैं, देखो हमारा बाहर मार्जिन नहीं दिखाई दे रहा। अगर आप कुर्ती पहने हुए हैं आप देख सकते हैं कि आपकी जो बाजू का जो मार्जिन है वो बाहर दिखता है मोहरी की साइड। तो इतनी फिनिशिंग के साथ मैंने इसे भी बना लिया है, आप देख सकते हैं। अब मैं दोनों आस्तीन मैंने तैयार कर ली है।
अभी मेरा फाइनल लुक है, मैंने इसमें जो है दो तीन बटन भी लगा दिए हैं। देखो तीन बटन मैंने इसमें लगा दिए हैं और ये बाजू है मेरी, आप देख सकते हैं। और ये मेरा बिल्कुल प्लेन कपड़ा था और मैंने इसको अच्छे से बनाया तो कितना प्यारा लग रहा है। और आप इसमें जो है बॉर्डर भी देख लें कि बॉर्डर मैंने किस तरीके से बनाया था। देखो ये बॉर्डर है और देखो कितना प्यारा लग रहा है। और ये मेरी आस्तीन है। आप इस तरीके से घर पर ही अपना कॉटन का कपड़ा प्लेन भी ला सकते हैं और आप प्रिंट में भी ला सक ला, ला सकते हैं। और ये ज़्यादा महंगा नहीं आता, बहुत ही इजी मिल जाता है और बहुत ही सस्ता है और बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगता है।